Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जो न्यूज़ टाटा मोटर्स से रिलेटेड आई है, हो सकता है उस न्यूज़ के कारण दोस्तों Stock में और हमें डैमेज होते हुए देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो न्यूज़ है दोस्तों एक रिलेटेड अगर देखें तो नेगेटिव देखने को मिल रही है। अब वो क्या न्यूज़ है, किस प्रकार से, ये हम सब देखने वाले हैं, ठीक है। उससे पहले हम Stock का परफॉर्मेंस आज का देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगा, Profit guru channel को आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है, डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox और Angel broking का लिंक दिया है, वहां पर जाइए, फ्री में demat account open करिए, हमारे साथ Nifty, bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए हम चलते हैं आज के टाटा मोटर्स के परफॉर्मेंस के ऊपर। तो दोस्तों आप लोगों को तो वैसे ही पता है कि टाटा मोटर्स एक दिग्गज ऑटो कंपनी के नाम से जानी जाती है। आज इस Stock में हमें आधे परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है दोस्तों। तिरानवे रुपये बीस पैसे पे क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज दो सौ चौरानवे रुपये पचपन पैसे। Stock ओपन होता है दो सौ इक्यानवे, मतलब गैप डाउन ओपनिंग होता है दोस्तों। हाई लगाता तीन सौ और लो लगाता दो सौ नब्बे रुपये पचास पैसे। देखा जाए तो अप्रोक्सीमेट दस पॉइंट का हमें मूवमेंट देखने को मिल रहा है। Then उसी के साथ अगर देखते हैं trade volume number of share, तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है पाँच करोड़ इक्यासी लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम। बावन बिग का ही काफ़ी बेहतरीन था, बावन बिग का लो भी हमें बेहतरीन देखने को मिल रहा है। पिचहत्तर रुपये का Stock था दोस्तों। जब से हमने आप लोगों को बोला है कि Stock में प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टमेंट करिए, आप लोगों को काफ़ी शानदार मोमेंटम देखने को मिलेगा। अगर आप लोगों को दोस्तों ये सब चीज़ें देखना है ना, तो यूट्यूब पे आप इस प्रकार से सर्च करते देखते हैं profit guru Tata motors share news या Tata Motors profit guru share news, इस प्रकार से आप वहाँ पर डालोगे तो आपको हमारे ही हमारे वहाँ पर वीडियो देखने को मिलेंगे। Then उसके साथ साथ अगर आज का मैं आपको डिलीवरी पैटर्न दिखाता हूं तो आप देख सकते हो इस न्यूज़ का हमें डिलीवरी पैटर्न पे भी इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। मात्र छप्पन लाख क्वांटिटी उठी है करीबन नौ दशमलव बासठ परसेंट की, ठीक है। तो जो हमने इंट्राडे का आज का परफॉर्मेंस देखा है वो कहीं अच्छा है तो कहीं हमें बेकार देखने को मिल रहा है। अब अपन न्यूज़ को भी कवर कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आई I F L की साइट के ऊपर लाए हैं। सबसे पहले आप टाइम फ्रेम देख लीजिए, यहाँ पर तेईस अप्रैल का है, ठीक है। Tata Motors J L R face COVID nineteen supply chain disappointing health production at two UK plant. मतलब दोस्तों यूके में जो दो इनके महत्वपूर्ण प्लांट है जहां पर जेएलआर की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, ठीक है, जो इनकी सप्लाई चेन है वो हमें क्या देखने को मिल रहा है दोस्तों, बंद होते देखने को मिल रहा है। क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन का इंपैक्ट हमें वहां पर भी देखने को मिल रहा है। तो ये दोस्तों टाटा मोटर्स के लिए सही बात नहीं है। क्यों? क्योंकि यूके में दोस्तों सबसे ज़्यादा जेएलआर का ही इनका बिजनेस चलता है, ठीक है। जो प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है, अगर देखा जाए तो आप देख सकते हो supplier to resolve the issue and minimised the impact of customer order, मतलब जो कस्टमर के ऑर्डर है उनको भी रोक दिए गए हैं। नीचे अगर हम देखते हैं the Tata Motors has announce that it UK base hold owner subsidiary Jaguar and Range Rover facing some COVID nineteen supply chain disappointing disappointing like other automotive manufacturing following this JLR and has health production at Castle Bromwich and Halewood manufacturing plant in UK. मतलब दोस्तों जो इनके दो प्लान हैं वो यहाँ पर क्या कर दिए गए हैं, बंद कर दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों कोविड नाइन्टीन के कारण सभी को यहाँ पर दिक्कत आ रही है। ठीक है, तो इनके जो दोनों प्लांट है, ठीक है, Castle Bromwich and Halewood manufacturing plant, ये दोनों को यहाँ पर बंद कर दिया गया है। ठीक है, कोविड नाइन्टीन की जो इनकी सप्लाई चेन है वो यहाँ पर हमें क्रैक होते हुए देखने को मिल रही है। ठीक है, अगर हम एक और प्लांट की बात करते हैं तो वो अभी चल रहा है, वो भी काफ़ी बड़ा प्लांट है इनका। और सबसे बड़ी बात तो ये जो इनका मेन बिजनेस है जे एल आर का, उसका अगर प्रोडक्शन बंद होता है तो दोस्तों इनको आने वाले दिनों में काफ़ी डैमेज होते हुए देखने को मिल सकती है इनकी balance sheet. In its regulatory filing the Tata Motors announced, मतलब आज अपने एक्सचेंज को, रेगुलेटर को यहाँ पर फाइलिंग कर दी है। The Jaguar Land Rover UK like other automotive manufacturing in currently expense some COVID nineteen supply chain, मतलब यहाँ पर भी वही दिया गया है कि जो ग्लोबल की जो एबिलिटी आ रही है, ठीक है, कि जिस प्रकार से कोरोना वायरस का इम्पैक्ट यहाँ पर ज़्यादा तरीके से फैल रहा है, ठीक है, ज़्यादातर तो अपने देश में भी आप देख रहे होंगे डेली बेसिस पे कोरोना वायरस के जो केसेस है वो इंक्रीज़ हो रहे हैं। तो जिससे क्या है दोस्तों, जिससे ये है कि हर कंपनी अब अपने एम्प्लॉय के बारे में भी सोच रही है। जैसे अपने देश में आपने देखा है एक दिग्गज ऑटो कंपनी हीरो मोटर्स को, उसने पूरे देश भर के प्लांट को बंद कर दिया है, ठीक है, दस दिन के लिए। तो टाटा मोटर्स ने भी वहाँ पर इसी प्रकार का निर्णय लिया दोस्तों कि वहाँ पर उसके जो प्रोडक्शन कार्य है, जो एम्प्लॉय है, वो सेफ रह सके और अपने घर में सुरक्षित रह सके। तो जिसके कारण इनका यह जो डिसीजन है वो इनके बिजनेस को दोस्तों थोड़ा डैमेज कर सकता है। अब दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो जो एबिलिटी बनी हुई है, जो डिमांड बनी हुई है मार्केट में, ठीक है, जो ग्लोबल में डिमांड बनी हुई है उसको यहाँ पर पूरी तरीके से पूरा नहीं कर पा रहा है टाटा मोटर्स, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो demand of some of vehicles, मतलब जो व्हीकल्स की डिमांड है मार्केट में उसको फुलफिल नहीं कर पा रहा है टाटा मोटर्स। तो जिसके कारण दोस्तों Stock में हमें और गिरावट आगे भी देखने को मिल सकती है। बाकी अगर हम Stock पे चार्ट का परफॉर्मेंस देखते हैं तो देखिए इंट्राडे का चार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, थोड़ा वोलेटाइल भी होते हुए देखने को मिलेगा। करीबन दो सौ तिरानवे रुपये बीस पैसे क्लोज हुआ है। लास्ट का अगर पाँच दिन का परफॉर्मेंस बताता हूँ तो देखिए Stock पाँच दिन में भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका है, लगभग हमें यहाँ पर पौने पाँच परसेंट की गिरावट होते हुए देखने को मिल रही है। लास्ट अगर मैं एक महीने की बात करता हूँ तो यहाँ पर मोमेंटम तो काफ़ी बेहतरीन था, आठ परसेंट Stock चढ़ा था, यहाँ पर डैमेज हो गया था, देन रिकवरी ली थी, लेकिन वो एंड ऑफ the month अगर देखें तो यहाँ पर हमें गिरावट ही देखने को मिल रही है। अगर मैं छः महीने की बात करता हूँ तो लास्ट छः महीने में Stock में एक 20% से ज़्यादा का मूवमेंट आया है दोस्तों। अब जिस प्रकार की तेजी थी उससे यही एक्सपेक्टेड किया जा रहा था कि जो उसने लास्ट के पाँच साल में परफॉर्मेंस नहीं करके दिया वो अब हमें करके देने वाला है एकदम लोअर प्राइस से। तो आप देख सकते हो जो इसका पाँच साल का हाई है वो लगभग 570 से 580 रुपये के बीच में, तो ये हमें ब्रेक होते हुए देखने को मिल सकता था। लेकिन एक बार फिर से दोस्तों कोरोना वायरस का न्यूज़, लॉकडाउन का न्यूज़, बिजनेस बंद होने का न्यूज़ और ख़ास करके दोस्तों ऑटो सेक्टर का अगर बिजनेस बंद होता है तो उन पे बहुत इम्पैक्ट होते हुए देखने को मिलता है, क्योंकि उनकी रिकवरी मार्केट में बहुत मुश्किल से होती है दोस्तों। तो यही है दोस्तों टाटा मोटर्स में एक बहुत बड़ा अपडेट। बाकी ओवरऑल का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे, कंपनी मार्केट में बहुत पुरानी है दोस्तों, लगभग इसने दो बार अपना लेवल छुआ था, एक बार 2015 में, देन दूसरी बार 2016 में। यहाँ पर आप देख सकते हो दो बार यहाँ पर मार्केट में एक ही लेवल पे ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इसको होल्ड बिल्कुल भी नहीं कर पाया और Stock में एकदम लोअर पोजीशन बनी थी, जो आप यहाँ पर देख सकते हो, जो इसका बावन बिक का लो है दोस्तों बहत्तर रुपये का। देन उसके बाद वहाँ से तो अच्छी खासी रिकवरी आई है, लेकिन दोस्तों अभी आगे भी हमें Stock में थोड़ा और डैमेज होते हुए देखने को मिल सकता है। तो ये एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि Stock लगभग दो सौ पचास रुपये से दो सौ साठ रुपये तक भी आ सकता है। अब मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि ये Stock अगर इस प्राइस पे मिलता है ना तो दबा के इन्वेस्टमेंट करिए, जो आप लोगों के लिए सही रहने वाला है। ये नहीं है कि डरिएगा, पोजीशन को एग्जिट करके निकल जाइएगा, ये कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आपने अगर 230 से भी खरीद कर या 330 से भी खरीद के रखा है ना, तो डेफिनेटली ये लेवल पे खरीदिए, यहाँ पर आ गया यहाँ पर खरीदिए, जितना सस्ता ये Stock मिलता जा रहा है उतना आप खरीदते जाइए दोस्तों, ठीक है। क्योंकि आगे जब कोरोना वायरस की ये जो लहर आई है वो ख़त्म होगी, फिर से बिजनेस रिकवरी करेगा, तो Stock में एक बार फिर से हमें तेज़ी आते देखने को मिल सकती है। तो मैं आप लोगों को यही अपडेट कर रहा हूं दोस्तों, और इसी अपडेट के साथ इस वीडियो को क्लोज कर रहा हूं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।